नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अपने अपने घरों पर सुरक्षित होंगे, ठीक है? और इस ठंड में अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। आजकल सर्दी बहुत बढ़ गई है, तो अपने घर पे बैठ के आराम से पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठीक है? तो हम जैसा कि आप सब, आप सभी को पता है, बीएससी पार्ट फर्स्ट के लिए यूनिट सेकंड चल रही थी। हमने यूनिट सेकंड शुरू की थी, stereochemistry of organic compounds. उसमें हम पिछले सात लेक्चर्स में हम बहुत कुछ पढ़ चुके हैं stereochemistry में, ठीक है? हमने अब देखा क्या समावयवता देखी, और आज हम हमारा क्या लेकर आए हैं, लेक्चर नंबर एट। तो पिछले लेक्चर्स में हमने क्या क्या देखा था, जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। हमने समावयवता देखी, समावयवता का क्लासिफिकेशन देखा, कितने तरह की समावयवता होती है, स्ट्रक्चरल और स्टीरियो आइसोमेरिज्म, स्ट्रक्चरल और स्टीरियो आइसोमेरिज्म, स्ट्रक्चरल के टाइप देखे, स्टीरियो आइसोमेरिज्म के टाइप देखे। स्टीरियो आइसोमेरिज्म दो टाइप की होती है, कॉन्फ़िगरेशनल और, और एक तो होती है कॉन्फ़िगरेशनल और एक होती है कॉन्फर्मेशनल, ठीक है। कन्फर्मेशनल में भी दो टाइप देखे थे हम लोगों ने। कॉन्फ़िगरेशनल वो जहाँ पर बॉन्ड टूट के बनता है, जहाँ पर एक आइसोमर दूसरे आइसोमर में खाली बॉन्ड के रोटेशन से परिवर्तित नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ पर परि-, मुक्त घूर्णन जो होते हैं वो रेस्ट्रिक्ट होते हैं, ठीक है। तो क्या होता है वहाँ पर बॉन्ड ब्रेकिंग और बॉन्ड फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो और दूसरे थे कन्फर्मेशनल। कन्फर्मेशनल में क्या था, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड था, जिसकी वजह से उनमें फ्री रोटेशन थी। फ्री रोटेशन की वजह से एक समावयव दूसरे समावयव में बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रहे थे, ठीक है। तो वो कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म थी। और कन्फिग्रेशनल में हमने दो टाइप देखे थे, एक प्रकाशिक और एक ज्यामितीय। प्रकाशिक हम शुरू किए हैं यहाँ पर, ठीक है, डिटेल में शुरू किए हैं। तो हमने प्रकाशिक में क्या पढ़ा, हमने प्रकाशिक के अंदर हमने देखा कि प्रकाशिक समावयवता क्या होती है, और जिसमें प्रकाशिक समावयवता पाई जाती है वो मॉलिक्यूल क्या होता है, ऑप्टिकली एक्टिव। हर मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता। ऑप्टिकली एक्टिव होने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत थी। क्या था, मॉलिक्यूल क्या होना चाहिए, असममित होना चाहिए, यानी कि उसके अंदर किसी भी तरह का सिमेट्री एलिमेंट मौजूद नहीं होना चाहिए। तो हमने देखा कौन-कौन से सिमेट्री एलिमेंट्स थे जो मॉलिक्यूल के अंदर मौजूद नहीं होने चाहिए, जैसे कि प्लेन ऑफ सिमेट्री और सेंटर ऑफ सिमेट्री, सममिति का तल और सममिति का केंद्र, ये हमारे जो अणु है उसके अंदर पूरी तरह से अनुपस्थित होने चाहिए। अगर ये अनुपस्थित हैं तो मॉलिक्यूल क्या होगा, नो, मॉलिक्यूल की non superimposable mirror image बनेगी, यानी ऐसे दर्पण प्रतिबिंब बनेंगे जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होंगे। और अगर ऐसे दर्पण प्रतिबिंब बन रहे हैं, non superimposable mirror image बन रही है, तो वो मॉलिक्यूल क्या होगा, कायरल होगा, उसके अंदर कायरैलिटी होगी। और कायरल होगा तो फिर वो क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव, यानी कि वो पीपीएल को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकता है। तो ये हमने पिछले लेक्चर्स में देखा था। आज हम देखते हैं, हम बात कर रहे हैं दर्पण प्रतिबिंब, मिरर इमेज।
मिरर इमेज, दर्पण प्रतिबिंब, ठीक है, दर्पण प्रतिबिंब मिरर इमेज दो टाइप की होती हैं। एक तो होती हैं non superimposable, non superimposable mirror image होती हैं, और एक होती हैं सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज, ठीक है। मिरर इमेज हमने देखी, हमारे पास दो तरह की मिरर इमेज होती हैं, एक होती है नॉन सुपर इम्पोजेबल और एक होती है super imposable. Non super imposable और सुपर इम्पोजेबल हमने कल भी बताया था। Non super imposable mirror image में क्या आता है, जैसे हमारे दोनों हाथ, ये दोनों क्या हैं एक दूसरे की non super imposable mirror image हैं, ऐसी मिरर इमेज हैं जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होती, ठीक है। और सुपर इम्पोजेबल क्या होंगी, जो एक दूसरे पर अध्यारोपित हो जाएं, ऐसी चीजें जो एक दूसरे पर अध्यारोपित हो जाएं, ऐसी मिरर इमेज जो एक दूसरे पर अध्यारोपित हो जाएं, उनको क्या बोलेंगे, सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज। जैसे एग्जाम्पल से देखते हैं हम, एग्जाम्पल से हमारे पास ये दिया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल ये मॉलिक्यूल दिया हुआ है, ठीक है, हमारे पास ये मॉलिक्यूल दिया हुआ है। अब हम इसकी मिरर इमेज बनाएं, ठीक है, क्या बनाएंगे हम इसकी मिरर इमेज, यानी इसके सामने हम क्या रख दें, मिरर रख दें। अगर हम इस मॉलिक्यूल के सामने मिरर रख दें तो मिरर में ये कैसा दिखाई देगा, सी ओ एच यहाँ है, वो तो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगा, यहाँ है तो इसमें भी यहीं दिखाई देगा, सी एच थ्री भी कहाँ दिखाई देगा, अपनी जगह पर दिखाई देगा। चेंज क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये मिरर के जस्ट पास में है तो ओ एच भी यहाँ पर क्या रहेगा, मिरर के जस्ट पास में, और एच दूर है मिरर से तो एच दूर बन गया। ये क्या बन गई इसकी मिरर इमेज बन गई, ये इसकी क्या है, मिरर इमेज। अब हम देखें ये सुपर इम्पोजेबल है या नॉन सुपर इम्पोजेबल। अब मैं इस मॉलिक्यूल को यहाँ से उठाऊं, ठीक है, मैंने इस मॉलिक्यूल को यहाँ से उठाया, मैंने इस मॉलिक्यूल को पकड़कर यहाँ से उठाया और इसके ऊपर रखा, तो क्या ये अध्यारोपित हो जाएगा, क्या ये अध्यारोपित हो जाएगा? नहीं। क्यों नहीं होगा? मैं जैसे ही इसे उठाकर इसके ऊपर रखूंगी तो OH के सामने कौन आएगा, H आएगा, और H के सामने कौन आ जाएगा, OH। इसका मतलब ये अध्यारोपित नहीं हो रहे हैं। अध्यारोपित कब होते, जब OH के सामने OH आता और H के सामने कौन आता, H, तब तो अध्यारोपित हो सकते थे। लेकिन जैसे ही मैं इसे उठा के इसके ऊपर रखूंगी, OH के सामने H आ रहा है और जबकि H के सामने OH, तो इसका मतलब ये एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं हो रहे, और अध्यारोपित नहीं हो रहे हैं तो इन्हीं को तो कहा जाता है non super imposable mirror image. क्या कहा जाता है इनको, non super imposable mirror image. ये क्या कहलाएंगे एक दूसरे की, ये ऐसी मिरर इमेज है जो एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित नहीं होती, ठीक है।
समझ में आया? अब सुपर इम्पोजेबल देख लेते हैं, सुपर इम्पोजेबल कैसी होती हैं। मान लो हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, ये दे दिया है, दोनों तरफ एच और एच है। अब मैं कहूँ इसकी मिरर इमेज बनाओ, लो भाई बना देते हैं मिरर इमेज, बना दी मिरर इमेज बनाएंगे, मिरर रख दिया इसके सामने, तो क्या होगा, सी ओ ओ एच अपनी जगह पर दिखाई देगा, सी एच थ्री अपनी जगह पर दिखाई देगा। ये वाला एच मिरर के पास है तो यहाँ बना दिया, ये वाला एच मिरर के दूर है तो यहाँ बना दिया। ये बन गई इसकी मिरर इमेज। क्या बन गई? मिरर इमेज। अब दूसरे का चेक करना है कैसी मिरर इमेज है, सुपर इम्पोजेबल है या नॉन सुपर इम्पोजेबल है। तो यहाँ पर देखें, मैंने इसको उठाया, इस मॉलिक्यूल को उठाया और इसके ऊपर रखा, इसको उठा के इसके ऊपर रखा, तो देखा ये तो पूरी तरह से सुपर इम्पोज हो गया। इस मॉलिक्यूल ने इस मॉलिक्यूल को पूरी तरह से ढक लिया। कैसे? सी ओ एच के सामने, जैसे ही मैं इसको उठा के यहाँ लाऊंगी, सी ओ एच के सामने सी ओ एच आएगा, सी एच थ्री के सामने सी एच थ्री आएगा, एच के सामने एच आएगा, और इस वाले एच के सामने भी कौन आएगा? एच आएगा। यानी कि एच के सामने एच है, सी ओ एच के सामने सी ओ एच है और सी एच थ्री के सामने सी एच थ्री है। इसका मतलब दोनों एक दूसरे को क्या कर लेंगे? पूरी तरह से अध्यारोपित कर लेंगे। दोनों एक दूसरे के ऊपर क्या हो जाएंगे? पूरी तरह से अध्यारोपित हो जाएंगे। तो जो इस तरह की मिरर इमेज होती हैं ये कैसी हैं? सुपर इम्पोजेबल हैं। ये क्या है? सुपर इम्पोजेबल, यानी इन्हें एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित किया जा सकता है, सुपर इम्पोज किया जा सकता है। और इनकी बात करें तो ये क्या है? Non superimposable mirror image, यानी इन्हें एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये होती है मिरर इमेज दो तरह की, सुपर इम्पोजेबल और नॉन सुपर इम्पोजेबल। ठीक है, तो समझ में आ गई। अब यहाँ पर एक नई चीज आती है, एक नया वर्ड मैं इंट्रोड्यूस करने जा रही हूँ। ठीक है, जहां पर भी non superimposable mirror image होती हैं, ये दोनों एक दूसरे की क्या है? Non superimposable mirror image है। तो इन दोनों में रिलेशन क्या होगा? ये दोनों क्या है? इन दोनों में रिलेशन क्या है? ये कहलाते हैं Enantiomers. क्या कहलाते हैं ये? Enantiomers. हिंदी में इनको बोलते हैं प्रतिबिंब रूपी। क्या कहते हैं इनको हिंदी में? प्रतिबिंब रूपी। इंग्लिश में बोलते हैं Enantiomers. इन दोनों के बीच में क्या रिश्ता है? ये दोनों क्या, क्या हैं आपस में? Enantiomers हैं। क्या हैं? Enantiomers हैं। यानी कि Enantiomers क्या होते हैं? वे त्रिविम समावयवी Enantiomers क्या होते हैं? वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं, और वो भी कैसी? Non super imposable mirror image होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं हम? Enantiomers कहते हैं। डेफिनेशन क्या होगी? वे त्रिविम समावयवी, वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे की non super imposable mirror image होते हैं उनको Enantiomers कहते हैं, प्रतिबिंब रूपी कहते हैं। तो जब भी आपको कहीं पर मॉलिक्यूल ऐसा दिखे, जो दो मॉलिक्यूल ऐसे दिखे जो एक दूसरे की क्या हो, मिरर इमेज हो, जब भी कभी, जब भी कभी आपको दो मॉलिक्यूल ऐसे दिखें जो एक दूसरे की क्या हो, मिरर इमेज हो, जो एक दूसरे की मिरर इमेज हो लेकिन नॉन सुपर इम्पोजेबल हो, कैसी हो? नॉन सुपर इम्पोजेबल, यानी मिरर इमेज तो है, जैसे फॉर एग्जांपल वन मिनट, जैसे ये है, ठीक है, मैंने इसके सामने एक मिरर रखा, इसके सामने एक मिरर रखा, तो मुझे इसकी मिरर इमेज मिली। ये क्या है? ये वाला मार्कर इस वाले मार्कर की क्या है? मिरर इमेज है। ये वाला मार्कर इस वाले मार्कर की मिरर इमेज है। मिरर इमेज है, दोनों एक जैसी हैं, लेकिन जब मैं इनको अध्यारोपित करने जाऊं तो क्या ये अध्यारोपित हो रही हैं? क्या ये अध्यारोपित हो रही हैं? नहीं। ब्लैक वाली साइड पे क्या है? एक मार्कर की ब्लैक वाइट वाली साइड है तो दूसरे मार्कर की ब्लैक साइड। ऐसे यहाँ पर एक मार्कर की ब्लैक वाली साइड है तो दूसरे मार्कर की क्या है? व्हाइट वाली साइड। तो ये एक दूसरे की, ये एक दूसरे की मिरर इमेज तो हैं लेकिन अध्यारोपित नहीं हो रही, अध्यारोपित नहीं हो रही, इसीलिए ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे? ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे? इनका क्या रिलेशन होगा? Enantiomers. क्या कहलाएंगे ये दोनों आपस में? Enantiomers. इन्हें हम क्या कहेंगे? Enantiomers. समझ में आया? मिरर इमेज तो हो लेकिन कैसी हो? जो एक दूसरे पर अध्यारोपित ना हो, उन्हें हम क्या कहते हैं? Enantiomers कहते हैं। तो मैं ये मिटा दूं। अब हम देखते हैं Enantiomers क्या होते हैं। Enantiomers देखा हमने, उसकी डेफिनेशन देखते हैं। Enantiomers क्या होते हैं, क्या लिख सकते हैं हम? वे त्रिविम समावयवी वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे के दर्पण दर्पण प्रतिबिंब होते हैं, वे त्रिविम समावयवी। मैं इनको त्रिविम समावयवी क्यों लिख रही हूँ स्टीरियो आइसोमेरिज्म, जबकि हम तो पढ़ रहे हैं प्रकाशिक समावयवता। अरे प्रकाशिक समावयवता भी तो किसके अंतर्गत आती है? त्रिविम समावयवता के अंतर्गत ही तो आती है, स्टीरियो आइसोमेरिज्म के अंतर्गत ही तो आती है। तो जो यौगिक प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करेंगे उनको हम क्या कहेंगे कि उनमें क्या पाई जाती है? स्टीरियो आइसोमेरिज्म। प्रकाशिक समावयवता क्या है? स्टीरियो आइसोमेरिज्म का एक प्रकार, इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है? वे त्रिविम समावयवी, है ना। तो वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब होते हैं, परंतु परंतु एक दूसरे पर, एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते। वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब होते हैं परंतु एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें प्रतिबिंब रूपी यानी Enantiomers कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें प्रतिबिंब रूपी Enantiomers कहते हैं। और Enantiomers की अंदर बहुत बड़ी एक पॉइंट है, क्या है? Non super imposable mirror image, यानी ऐसी मिरर इमेज होंगे जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होती। और जहां पर भी non super imposable mirror image बनती है, यानी कि ऐसी मिरर इमेज बनती है जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होती, वही मॉलिक्यूल क्या होते हैं? कायरल होते हैं, कायरलिटी पाई जाती है उनके अंदर, यानी कि वो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, वो पीपीएल को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमाने की ताकत रखते हैं। यानी कि जितने भी Enantiomers होते हैं, इन शॉर्ट एक लाइन में कहूँ तो जितने भी Enantiomers होते हैं सभी क्या होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। All enantiomers are optically active, all enantiomers are optically active. किसकी वजह से? नॉन, क्योंकि ये क्या होते हैं? Non super imposable mirror image. Mirror image होते हैं, वो भी कैसी? Non super imposable mirror image. और कायरलिटी के लिए हमने कहा था केवल एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, कायरलिटी के लिए मॉलिक्यूल के अंदर कायरलिटी तभी होगी अगर उसकी mirror image non super imposable होगी। तो इसका मतलब सभी Enantiomers क्या होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं सभी Enantiomers क्या होते हैं?
ऑप्टिकली एक्टिव, हिंदी में बोलूँ तो ध्रुवण घूर्णक होते हैं, केवल एक केस को छोड़कर। वो क्या है? जब ये रेसिमिक मिक्सचर बना रहे हों, रेसिमिक मिक्सचर बना रहे हों, वहाँ पर भी ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, रेसिमिक मिक्सचर भी ऑप्टिकली एक्टिव होता है, बट सॉरी रेसिमिक मिक्सचर वहाँ पर क्या होता है? रेसिमिक मिक्सचर मान लो ए, हमारे पास एनेंशियोमर है, दो रूप हैं, वो आगे हम देखेंगे रेसिमिक मिक्सचर की पूरी डेफिनेशन देखेंगे, पहले हम यहाँ पर Enantiomers पढ़ लेते हैं और उसी में साथ मैं बता देती हूँ रेसिमिक मिक्सचर क्या होता है। ठीक है, जैसा कि अभी हमने एग्जाम्पल लिया था लैक्टिक एसिड का, जैसे C S three lactic acid का एग्जाम्पल लिया था, C O H C S three O H H. ठीक है, यहाँ पर क्या है, एक एसिमेट्रिक सेंटर है। एसिमेट्रिक सेंटर कितने हैं यहाँ पर? एक है। और जिन भी मॉलिक्यूल के, अच्छा ये पॉइंट भी लिख लो, जिन यौगिकों के अंदर केवल एक असममित केंद्र होता है, एसिमेट्रिक सेंटर होता है, वो हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। किसकी बात कर रहे हैं? अगर केवल एक मॉलिक्यूल के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एसिमेट्रिक सेंटर है तो वो हमेशा इनेंशियोमर होंगे। ठीक है, अगर एक से ज्यादा एसिमेट्रिक सेंटर हैं, अगर एक से ज्यादा एसिमेट्रिक सेंटर हैं तो वो ऑप्टिकली एक्टिव हो भी सकते हैं, तो वो ऑप्टिकली एक्टिव हो भी सकते हैं। अगर एक से ज़्यादा एसिमेट्रिक सेंटर हैं तो वो ऑप्टिकली एक्टिव हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। सॉरी, Enantiomers ऑप्टिकली एक्टिव बोल रही हूँ। अगर एक से ज़्यादा एसिमेट्रिक सेंटर हैं तो वो Enantiomers हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। उसके लिए फिर हम और चीज़ें देखेंगे। ठीक है, लेकिन अगर एसिमेट्रिक सेंटर केवल एक है जैसा कि यहाँ पर है तो वो हमेशा क्या होंगे? Enantiomers होंगे। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। तो यानी कि इसकी मैं अगर मिरर इमेज बनाऊंगी तो कैसी बनेगी? Non superimposable mirror image. क्या है ये? Non superimposable mirror image. तो ये दोनों क्या कहलाएंगे आपस में? Enantiomers. तो ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे? Enantiomers. Non superimposable mirror image है, इनको क्या कहेंगे हम? Enantiomers है। और non superimposable mirror image होने की वजह से ये क्या हो जाएंगे? ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएंगे। यानी कि ये पीपीएल को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं। ठीक है, अब मैंने बोला कि एक केस में ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होंगे। कब? ये दो फॉर्म बनी इसकी, है ना, दो हैं, एक तो ये मॉलिक्यूल और एक इसकी मिरर इमेज है, है ना। मान लो ये मॉलिक्यूल पीपीएल को, ये जो है ये मॉलिक्यूल पीपीएल को क्या करता है? क्लॉकवाइज घुमाता है। ये मॉलिक्यूल पीपीएल को क्लॉकवाइज घुमाता है, तो ये क्या कहलाएगा? डेक्स्ट्रो रोटेटरी। क्या कहलाएगा? Dextro rotatory. अगर ये क्लॉकवाइज घुमा रहा है तो ये क्या कर रहा होगा? एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा होगा, तो ये क्या कहलाएगा? लीवो रोटेटरी। क्या कहलाएगा? लीवो रोटेटरी। तो अब मानो मेरे पास एक बोतल है, ठीक है, ये क्या है मेरे पास एक बोतल है, ठीक है। इसके अंदर मैंने 50 परसेंट तो लिया है डेक्स्ट्रोरोटेटरी वाला, यानी कि 50 परसेंट क्या है, 50 परसेंट है मेरे पास ये बोतल के अंदर, मैंने कुछ भरा है, मॉलिक्यूल लिया है, मिक्सचर लिया है यहाँ पर, इसके अंदर 50 परसेंट क्या है, 50 परसेंट है डेक्स्ट्रोरोटेटरी, ठीक है, और 50 परसेंट क्या है, लीवो रोटेटरी। पचास परसेंट डेक्स्ट्रोरोटेटरी है, पचास परसेंट लीवो रोटेटरी है। तो ये आपस में क्या मिलकर बनाएँगे, दोनों की मात्रा समान है, कोई भी ज़्यादा या कम नहीं है, दोनों पचास पचास परसेंट लिए गए हैं, दोनों समावयव क्या लिए गए हैं, पचास पचास परसेंट लिए गए हैं। तो क्या होगा, ये दोनों आपस में क्या बनाएँगे, रेसिमिक मिक्सचर, दोनों का इक्विमोलर मिक्सचर। इक्विमोलर मतलब दोनों की समान मात्रा में, समान मोलरता, समान मात्रा में लिया गया मिक्सचर, जिसमें दोनों की मात्रा समान हो, 50 परसेंट ये हो, 50 परसेंट हो, तो ऐसा मिक्सचर क्या कहलाता है, रेसिमिक मिक्सचर, या हिंदी में बोलूँ तो रेसिमिक मिश्रण कहलाता है। और अगर इस रेसिमिक मिश्रण में एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल क्या कर रहा है, एक मॉलिक्यूल क्लॉकवाइज घुमा रहा है पीपीएल को, तो दूसरा मॉलिक्यूल क्या कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा है पीपीएल को। तो एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज दोनों आपस में एक दूसरे को क्या कर देंगी, कैंसिल। कहाँ पर, रेसिमिक मिक्सचर में। एक क्लॉकवाइज घुमा रहा होगा, एक क्लॉकवाइज घुमा रहा होगा और एक क्या कर रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा होगा। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। इसलिए ओवरऑल मिक्सचर, इसलिए ओवरऑल मिक्सचर ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। ओवरऑल मिक्सचर क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। खैर ये हम आगे और पढ़ेंगे जब हम रेसिमिक मिक्सचर पढ़ेंगे, ये भी तुमको बताने का था। अभी तो हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं फिलहाल में, Enantiomers पढ़ रहे हैं, तो Enantiomers पर ध्यान दो। Enantiomers सभी क्या होते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, ठीक है। इनमें से एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी होगा, एक लेवोरोटेटरी होगा, एक क्लॉकवाइज घुमाएगा और एक एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा। और एग्जाम्पल लें तो ग्लूकोज पड़ा होगा, है ना, ग्लूकोज बना लिया मैंने, क्या है ये भाई, ग्लूकोज है, ठीक है। इसकी मिरर इमेज बनाऊं मैं, क्या बनेगा मिरर इमेज में, सी एच ओ अपनी जगह पर आएगा, यहाँ क्या आएगा, C H two O H अपनी जगह पर आएगा। ये ओ एच मिरर के पास में है तो यहाँ O H H, mirror image बनानी है तो ओ एच एच, यहाँ एच है तो यहाँ पर एच और यहाँ ओ एच, यहाँ पर ओ एच है तो यहाँ पर एच है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में जो रिलेशन होगा, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन होगा, ये डी ग्लूकोज है, ये एल ग्लूकोज हो जाएगा, है ना। खैर वो आगे देखेंगे हम ये क्या है, डी ग्लूकोज है, एल ग्लूकोज है या कुछ और ही बना है। ये डी ग्लूकोज है, एल ग्लूकोज है या इसके अलावा कुछ और ही बन गया है। तो ये क्या कहलाएँगे आपस में, ये दोनों आपस में क्या कहलाएँगे? एक दूसरे की मिरर इमेज हैं। और अगर मैं इसको उठाकर इसके ऊपर रखूं तो क्या अध्यारोपित हो जाएगी? नहीं होगी, क्योंकि H है तो H के सामने कौन आएगा? OH। यहाँ पर OH के सामने कौन आएगा? H। H के सामने कौन आएगा? OH। H के सामने कौन आएगा? OH। इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होंगी, तो ये दोनों आपस में क्या कहलाएँगी? Enantiomers. ये दोनों आपस में क्या कहलाएँगे? Enantiomers. क्या है ये दोनों आपस में? Enantiomers हैं। ठीक है, तो Enantiomers वे होते हैं जो एक दूसरे की मिरर इमेज होते हैं, और वो भी कैसी? Non superimposable mirror image. तो जहाँ पर भी आपको ऐसे मॉलिक्यूल दिखे जो एक दूसरे की मिरर इमेज है और वो भी नॉन सुपर इम्पोजेबल, तो वो क्या होंगे? उनका रिलेशन क्या होगा आपस में? Enantiomers. वो आपस में क्या कहलाएँगे? Enantiomers. और वो हमेशा ही क्या होंगे? ऑप्टिकली एक्टिव। ये क्या होगा? हमेशा ही ऑप्टिकली एक्टिव। ये भी ऑप्टिकली एक्टिव होंगे दोनों, ये भी दोनों ऑप्टिकली एक्टिव होंगे, क्योंकि ये Enantiomers है और Enantiomers हमेशा क्या होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। अब जैसे Enantiomers होते हैं वैसे ही एक और होते हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स। दूसरे होते हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स, जिन्हें हम हिंदी में बोलते हैं अप्रतिबिंब रूपी। अब जैसे प्रतिबिंब रूपी होंगे तो उनके एक अपोजिट भी होंगे अप्रतिबिंब रूपी। तो अब हम देखने वाले हैं नेक्स्ट अप्रतिबिंब रूपी, जिनको बोलते हैं इंग्लिश में डाया स्टीरियो डायास्टीरियो आइसोमर्स या डायास्टीरियोमर्स भी बोलते हैं। नॉर्मली डायास्टीरियोमर्स, यहाँ पूरा का पूरा नाम है डायास्टीरियो आइसोमर्स। तो यहाँ पर तो नाम में ही आ रहा है डायास्टीरियो, यानी कि ये क्या होंगे? वे त्रिविम समावयवी, वे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे की मिरर इमेज, एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते। वे त्रिबिंब समावयवी जो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? अप्रतिबिंब, उन्हें अप्रतिबिंब रूपी, यानी कि डायास्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें अप्रतिबिंब रूपी डायास्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। Enantiomers क्या थे? मिरर इमेज थे। और डायस्टीरियो आइसोमर्स क्या होते हैं? डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? Enantiomers के अपोजिट। Enantiomers मिरर इमेज होते हैं, जबकि डायस्टीरियोमर्स इनेंशियोमर के अपोजिट होते हैं, मतलब कि ये मिरर इमेज नहीं होते। यानी कि हमें कोई दो मॉलिक्यूल दिए गए हैं, हमारे पास कोई दो मॉलिक्यूल हैं और वो दोनों आपस में एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, तो उनके बीच में जो रिलेशन होगा वो क्या होगा? उन दोनों के बीच में जो रिलेशन होगा उसे हम कहेंगे डायास्टीरियोमर्स। दोनों आपस में क्या कहलाएँगे? डायास्टीरियो आइसोमर्स। क्या कहलाएँगे? डायास्टीरियो आइसोमर्स। यानी कि जब दो समावयवी एक दूसरे की दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते हैं, दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते हैं, तो उनका रिलेशन आपस में होता है डायास्टीरियो आइसोमर्स का। क्या होता है उनका रिलेशन? डायास्टीरियो आइसोमर्स का। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिया, एक मॉलिक्यूल ये है मेरे पास, ठीक है, एक मॉलिक्यूल ये है, पहला ये है मेरे पास, दूसरा ये है। अब मुझे बताओ क्या ये वाला मॉलिक्यूल इस वाले मॉलिक्यूल की मिरर इमेज है? क्या ये दोनों मिरर इमेज हैं? अगर मिरर इमेज होते तो यहाँ पर H है, मिरर के पास कौन आ रहा है? H, तो यहाँ पर H आना चाहिए था। यहाँ पर भी कौन आ रहा है? H, तो यहाँ पर एक तो H है, लेकिन यहाँ पर कौन है? Cl। इसका मतलब ये एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, मिरर इमेज नहीं है, इसलिए ये दोनों आपस में क्या है? इसीलिए ये दोनों आपस में हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स। जब दो मॉलिक्यूल, जब दिए गए दो मॉलिक्यूल एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते, उन्हें हम डाया स्टीरियो आइसोमर्स कहते हैं। क्या ये एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब हैं? नहीं ना, अभी हमने बनाया था, कैसे बनाते हैं दर्पण प्रतिबिंब। अगर यहाँ एच एच है तो इधर भी क्या होने चाहिए थे दोनों एच एच, और इधर क्या होने चाहिए थे दोनों सी एल सी एल, लेकिन ऐसा नहीं है, तो ये एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है, तो इसीलिए ये क्या है? डायास्टीरियो आइसोमर्स हैं। और एग्जाम्पल लें तो ये ले लूं मैं डी ग्लूकोज, अभी अभी हमने बनाया था ना, ये है डी ग्लूकोज, और मैं ले लूँ एक डी मैनोज, एक ग्लूकोज लिया है और एक ले लूँ मैं मैनोज।
ये क्या है? ये है डी मेनोज, ठीक है। एक है मेरे पास, एक मुझे दिया गया है डी ग्लूकोज और एक मुझे दिया गया है डी मेनोज। अब मुझसे पूछा गया है कि इन दोनों में क्या रिलेशन है बताओ, क्या ये एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब है या दर्पण, तो हम क्या कैसे चेक करेंगे रिलेशन? हम देखेंगे कि दर्पण प्रतिबिंब है या नहीं है। अगर दर्पण प्रतिबिंब है तो क्या हो जाएंगे ये Enantiomers, अगर दर्पण प्रतिबिंब है तो ये क्या हो जाएंगे Enantiomers, और अगर दर्पण प्रतिबिंब नहीं है तो ये क्या हो जाएंगे डायास्टीरियो आइसोमर्स। तो देखूं मैं, इधर OH है तो इधर भी OH होना चाहिए, ठीक है, है। इधर H है तो इधर क्या होना चाहिए था H, जबकि यहाँ पर क्या है OH। तो इसका मतलब बाकी कुछ भी हो, यहाँ OH है तो यहाँ OH होना चाहिए था, यहाँ OH है तो यहाँ OH होना चाहिए था। तो इसका मतलब ये एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं है, ये एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, ये एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं है, इसीलिए ये क्या है, ये हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स। क्या है ये? डायास्टीरियो आइसोमर्स हैं, अप्रतिबिंब रूपी हैं। वैसे इनका एक और रिलेशन भी है, डी ग्लूकोज और डी मैनोज का एक और रिलेशन भी है, ये एपिमर कहलाते हैं एक दूसरे के। क्या कहलाते हैं? एपिमर। और जितने भी एपिमर्स होते हैं, जितने भी एपिमर्स, ये दोनों आपस में एक और रिलेशन है इनके बीच में एपिमर्स का। किसका? एपिमर्स का। हम आगे पढ़ेंगे एपिमर्स क्या होते हैं, हम सारी चीजें पढ़ेंगे, इरिथ्रो थ्रियो एपिमर्स क्या होते हैं सब पढ़ेंगे, आर एस डी एल सब पढ़ेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, एक साथ नहीं बढ़ेंगे, धीरे धीरे बढ़ेंगे। तो इन दोनों में एक और रिलेशन है, ये दोनों क्या हैं? एपिमर्स हैं। इसका मतलब जितने भी एपिमर्स होते हैं, जितने भी एपिमर्स होंगे वो सब क्या होते हैं? डाया स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं। सारे एपिमर्स डाया स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं, लेकिन सारे डाया स्टीरियो आइसोमर्स एपिमर्स नहीं होते। सारे, ये भी तो डाया स्टीरियो आइसोमर्स हैं, लेकिन ये एपिमर नहीं है। ये दोनों भी तो डाया स्टीरियो आइसोमर्स हैं, लेकिन ये एपिमर नहीं है, जबकि ये दोनों एपिमर हैं और ये दोनों क्या है? डाया स्टीरियो आइसोमर्स। इसीलिए मैंने बोला कि सारे जितने भी एपिमर्स होंगे वो डाया स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं, लेकिन सारे डाया स्टीरियो आइसोमर्स एपिमर्स नहीं होते। तो ये दो अलग अलग बातें हैं, इनको मिक्स मत कीजिएगा। तो ये थे हमारे Enantiomers और डायास्टीरियो आइसोमर्स, ठीक है। अब हम देखते हैं, एक होते हैं हमारे पास मीजो। क्या होते हैं? मीजो। अगले क्या है? मीजो। हिंदी में भी मीजो बोलते हैं इनको, ठीक है। मीजो क्या होते हैं? कोई मॉलिक्यूल मीजो कब होगा? तो किसी भी मॉलिक्यूल के मीजो होने के लिए दो कंडीशंस का होना जरूरी है। किसी भी मॉलिक्यूल के मीजो होने के लिए दो कंडीशंस का होना जरूरी है। किसी भी मॉलिक्यूल को हम तब कहेंगे कि ये मीजो है जब उसमें दोनों कंडीशन फॉलो हो रही होंगी। तो यहाँ पर लिख सकते हैं किसी भी अणु में निम्न दो, निम्न दो कंडीशंस को क्या बोलेंगे? यहाँ से लिखें, वह अणु मीजो कहलाएगा, कहलाएगा जिसमें, जिसमें क्या होंगी, जिसमें वह अणु मीजो कहलाएगा जिसमें पहला तो क्या होना चाहिए, जिसमें एक से अधिक असममित कार्बन परमाणु उपस्थित होने चाहिए, जिसमें एक से अधिक असममित कार्बन परमाणु उपस्थित हों, ऐसे लिखें, जिसमें एक से अधिक कार्बन असममित कार्बन परमाणु उपस्थित हों, यानी कि जिसमें एसिमेट्रिक सेंटर मौजूद हों लेकिन एक से ज़्यादा हों। आप कहोगे एक भी तो हो सकता है, एक से क्या परेशानी है? अरे अभी अभी जस्ट मैंने पीछे बताया था, अगर असममित कार्बन परमाणु यानी एसिमेट्रिक सेंटर केवल एक होगा तो वो हमेशा ही क्या होते हैं, Enantiomers होते हैं। अगर एसिमेट्रिक सेंटर एक ही हुआ तो फिर वो क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर हो जाएगा, फिर वो मीजो में नहीं आएगा। इसलिए एसिमेट्रिक सेंटर की संख्या एक से ज़्यादा होनी चाहिए, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं, बस एक से ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। तो पहली कंडीशन है कि एक से अधिक असममित कार्बन परमाणु उपस्थित हों, और दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है अणु में कम से कम, अणु में कम से कम एक सममिति का तल उपस्थित हो, तल उपस्थित हो, ठीक है। ये दो कंडीशन, अगर किसी मॉलिक्यूल के अंदर ये दोनों कंडीशन फॉलो हो रही हैं, अगर किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर ये दोनों कंडीशन फॉलो हो रही हैं तो हम उसे क्या कहेंगे, तो हम कहेंगे कि वो जो मॉलिक्यूल है वो मीजो है। कैसा है, मीजो। पहला तो उसके अंदर एक से ज़्यादा एसिमेट्रिक सेंटर होने चाहिए, उसके अंदर एक से ज़्यादा एसिमेट्रिक सेंटर होने चाहिए, और दूसरा उसके अंदर एक, कम से कम एक प्लेन ऑफ सिमेट्री जरूर होना चाहिए, कम से कम एक प्लेन ऑफ सिमेट्री जरूर होना चाहिए, ठीक है।
ये दोनों कंडीशन मौजूद होनी चाहिए तभी वो मॉलिक्यूल कहलाएगा मीजो। अगर इनमें से कोई भी एक कंडीशन एब्सेंट है, अगर इनमें से कोई भी एक कंडीशन एब्सेंट है, यानी कि एसिमेट्रिक सेंटर तो है एक से ज़्यादा, मान लो कोई मॉलिक्यूल है जिसमें एसिमेट्रिक सेंटर है तीन, लेकिन उसमें कोई प्लेन नहीं है, ये तो है लेकिन ये नहीं है, प्लेन नहीं है, तो फिर वो मीजो नहीं होगा, तो फिर वो मीजो नहीं होगा, क्योंकि इन दोनों का होना ज़रूरी है। प्लेन भी होना चाहिए और असममित कार्बन परमाणु भी होना चाहिए, ये दोनों होंगे तभी वो मीजो होगा। तो हम यहाँ एग्जाम्पल लिख सकते हैं। एग्जाम्पल में हम क्या लिख सकते हैं? एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं जैसे हमारे पास ये मॉलिक्यूल है C O O H, O H, O H, H, H और यहाँ पर भी क्या दे दिया है सी ओ ओ एच। देखें इसके अंदर असममित कार्बन परमाणु है या नहीं। असममित कार्बन परमाणु क्या होता है? एक ऐसा कार्बन जो sp3 संकरित हो और उस पर चार अलग-अलग समूह जुड़े हुए हों। तो देखें ये कार्बन पर एक OH है, एक तरफ H है, एक तरफ COOH है और एक तरफ क्या है, एक तरफ कार्बन है जिस पर एक तरफ इसको मैं आर ग्रुप मान लूं, इसका मतलब यहाँ पर असममित कार्बन परमाणु है। लेकिन अभी तो एक ही मिला है, कितने होने चाहिए? एक से ज़्यादा होने चाहिए, क्योंकि अगर एक होगा तो फिर ये क्या हो जाएगा, इनेंशियोमर हो जाएगा, है ना। इस वाले कार्बन पर देखें, एक तो OH है, एक तरफ H है, एक तरफ COOH है और एक तरफ क्या है, कार्बन जिस पर OH, H और COOH जुड़े हुए हैं, यानी ये अलग समूह है। तो यहाँ पर कितने एसिमेट्रिक सेंटर हैं? एसिमेट्रिक सेंटर, पहली कंडीशन तो फॉलो हो गई इस मॉलिक्यूल में, पहली कंडीशन तो फॉलो हो गई, असममित कार्बन परमाणु एक से ज़्यादा है, एसिमेट्रिक सेंटर एक से ज़्यादा है, दो हैं। अब दूसरा क्या देखना है हमको कि क्या इसमें सममिति का तल मौजूद है। तो हम क्या करें, अगर मॉलिक्यूल को बीच में से काटें, यहाँ से मॉलिक्यूल को बीच में से काटें तो ये वाला भाग इस वाले भाग की क्या होगा, मिरर इमेज होगा, है ना। ये दोनों भाग क्या होंगे, सेम होंगे। OH के सामने OH रहेगा, अगर मैं यहाँ से काटूं इसे तो OH के सामने OH, कार्बन के सामने कार्बन, हाइड्रोजन के सामने हाइड्रोजन और COOH के सामने COH, यानी ये दोनों भाग एक दूसरे की, मैं इन दोनों को हाफ काट दूं और एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपित कर दूं, हो जाएंगे ना? हाँ हो जाएंगे। इसका मतलब इसके अंदर एक सममिति का तल मौजूद है, इसीलिए ये कैसा कहलाएगा, ये कहलाएगा मीजो। इसमें दोनों कंडीशन फॉलो हो रही हैं, एसिमेट्रिक सेंटर भी है ज़्यादा और इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री भी है। और एग्जाम्पल ले तो जैसे ये ले लें, ये ले लें, ठीक है, ये वाला कार्बन एक तरफ सी एच थ्री, एक तरफ ब्रोमीन, एक तरफ हाइड्रोजन और एक तरफ क्या है, कार्बन है, ठीक है। इसका मतलब एक यहाँ पर एसिमेट्रिक सेंटर है, यहाँ पर है तो यहाँ पर भी असममित केंद्र है। पहली कंडीशन तो फॉलो हो गई, एसिमेट्रिक सेंटर एक से ज्यादा है। दूसरा, क्या इसमें प्लेन मौजूद है?
तो अगर मैं मॉलिक्यूल को यहाँ से काटूं तो बी आर के सामने बी आर है, हाइड्रोजन के सामने हाइड्रोजन है, सी एस थ्री के सामने सी एस थ्री है। इसका मतलब इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद है। तो दोनों कंडीशन फॉलो हो गई, तो ये क्या कहलाएगा, मीजो कहलाएगा। लेकिन अगर मैं ऐसे ले लूं मॉलिक्यूल को, बी आर बी आर, अब देखूं क्या अब ये मीजो है या नहीं। पहले तो एसिमेट्रिक सेंटर चेक करते हैं, ये carbon C S three C S three B R H और इधर अलग ही कार्बन है, है ना। एक एसिमेट्रिक सेंटर यहाँ है, ये कार्बन भी एसिमेट्रिक सेंटर है। पहली कंडीशन तो फॉलो हो रही है भाई, पहली कंडीशन तो यहाँ पर फॉलो हो रही है, एसिमेट्रिक सेंटर तो है दो, दो दो एसिमेट्रिक सेंटर है। अब देखें क्या इसमें प्लेन मौजूद है या नहीं, प्लेन मौजूद है या नहीं। तो अगर मैं इस मॉलिक्यूल को बीच में से काटूं तो बी आर के सामने बी आर है, ठीक है, हाइड्रोजन के सामने हाइड्रोजन है, ठीक है, लेकिन यहाँ तो सी एच थ्री ग्रुप है और यहाँ पर क्या है, C O O H. C H three और सी ओ एच एक दूसरे को अध्यारोपित नहीं करेंगे क्योंकि दोनों अलग अलग हैं। इसका मतलब इसके अंदर एसिमेट्रिक सेंटर तो हैं, इसके अंदर एसिमेट्रिक सेंटर तो हैं, पहली कंडीशन तो फॉलो हो रही है, लेकिन दूसरी कंडीशन फॉलो नहीं हो रही। पहली कंडीशन फॉलो हो रही है लेकिन दूसरी वाली कंडीशन फॉलो नहीं हो रही। इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, इसके अंदर कहीं से भी हम प्लेन नहीं डाल सकते। अब आप कहो मैं तो ऐसे प्लेन डालूं, ये भी मौजूद नहीं है क्योंकि एक तरफ तो ब्रोमीन है और दूसरी तरफ कौन है, हाइड्रोजन। अगर मैं सामने से प्लेन डालूं ऐसे तो एक तरफ कौन है, एक तरफ ब्रोमीन है और दूसरी तरफ कौन है, हाइड्रोजन। तो ये वाला तल भी मौजूद नहीं है। ये डालूं तो ये वाला तल भी मौजूद नहीं है क्योंकि बी आर के सामने बी आर है, हाइड्रोजन के सामने हाइड्रोजन है, लेकिन सी एच थ्री के सामने कौन है, सी ओ एच। इसका मतलब इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। केवल क्या है, पहली कंडीशन फॉलो हो रही है, दूसरी कंडीशन फॉलो नहीं हो रही। तो यहाँ पर पहली कंडीशन फॉलो हो रही है, दूसरी कंडीशन फॉलो नहीं हो रही, इसीलिए ये मीजो नहीं है, not meso, ये मीजो नहीं है, ये मीजो नहीं होगा क्योंकि मीजो होने के लिए इन दोनों कंडीशन का फॉलो होना ज़रूरी है। मीजो होने के लिए इन दोनों कंडीशन का फॉलो होना ज़रूरी है। इनमें से कोई एक बात भी अनुपस्थित होगी, अगर कोई एक कंडीशन भी अनुपस्थित हुई तो फिर वो मॉलिक्यूल मीजो नहीं कहलाएगा, वो मॉलिक्यूल मीजो नहीं कहलाएगा, ठीक है। अगर अब हम यहाँ पर एक और बात देखें, मैंने बोला मीजो वही होंगे, यहाँ पर एक चीज़ आ रही है सममिति का तल, है ना, यानी कि जितने भी मीजो यौगिक होते हैं उनमें असममित कार्बन परमाणु तो है जो कायरल हो सकता है, है ना, लेकिन हमने क्या बोला था, ऑप्टिकली एक्टिव मॉलिक्यूल तभी हो सकता है जब उसकी मिरर इमेज कैसी हो, नॉन सुपर इम्पोजेबल हो।
और non super imposable mirror image कब मिलेगी? जब उसके अंदर कोई भी सिमेट्री वाला एलिमेंट उपस्थित ना हो। लेकिन मीजो यौगिकों में क्या उपस्थित होता है? सममिति का तल उपस्थित है, यानी कि मीजो यौगिक जितने भी होते हैं उनमें एलिमेंट ऑफ सिमेट्री मौजूद है, सममिति का कोई ना कोई एलिमेंट मौजूद है। कौन सा? सॉरी, कोई ना कोई नहीं, सममिति का एक एलिमेंट मौजूद है, सिमेट्री का एक एलिमेंट मौजूद है, और वो एलिमेंट कौन सा है? Plane of symmetry. जितने भी मीजो यौगिक होंगे उनमें प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद रहता है, और अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो इसका मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होंगे, उनकी mirror image non super imposable नहीं होंगी, तो ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होंगे। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि सभी मीजो यौगिक ऑप्टिकली, ऑप्टिकली इनएक्टिव, यानी कि ध्रुवण अघूर्णक होते हैं। यानी जितने भी मीजो मॉलिक्यूल होंगे, अगर कोई मॉलिक्यूल मीजो है तो वो कभी भी पीपीएल लाइट को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमा नहीं सकता, यानी कि वो कभी भी पीपीएल के प्रति कोई व्यवहार प्रदर्शित नहीं करेगा, क्योंकि वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा हमेशा ही। हमेशा ही क्या होगा? ऑप्टिकली इनएक्टिव, क्योंकि उसके अंदर हमेशा ही क्या रहता है? सममिति का तल मौजूद रहता है, और जहां पर सममिति का तल मौजूद होगा वो कभी भी ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। और ये जो ऑप्टिकल इनएक्टिविटी है ये किसकी वजह से होती है? सममिति के तल की वजह से। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट लेक्चर में बाकी के रेसिमिक मिक्सचर वगैरह और आर एस नोमेनक्लेचर देखेंगे। अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you.